Hc1 solution chapter 31 capacitors question no.39 a capacitor with stored energy 4 Joule is connected with identical capacitor with no electric field in between find the total energy stored in two capacitor okay , तो एक capacitor है अपने पास यह वाला जिसके अनर्जी कितनी है 4 Joule है और इसको identical capacitor यानि इसका C capacitor या इसका भी C capacitor है तो इसके बीच में कोई electric field नहीं है यानि यह कोई charged नहीं है यिए इसके पास पास इनर्जी नहीं है यह इसके पास energy है इसके पास charge है तो जैसे इसको connect करेंगे Uncharge से तो क्यो होगा इसमें से charge flow होगा Right, Charge flow होके ओने के बाद माहननोगो इसका charge आपन Q लेने था इसके अंदर stored charge कितना था Q था चार्ज फ्लो होने के बाद मानलों इसके इंदर Q1 रह गया और इसके इंदर Q2 चला गया तो Q is equal to में वो count divide हुआ Q1 और Q2 में divide हुआ तो इसके इंदर energy stored हुए तो energy stored थी तो उसका formula क्या लिखेंगे half Q square by C ये energy already stored थी अब यहां से charge flow हो रहा है तो चार्ज कब तक flow होगा जब तक इनका potential same नहीं हो जाए तो इसका potential V1 लेता है इसका potential V2 लेता है जब तक ये दोने equal नहीं हो जाए तक charge flow होगा और potential का formula क्या होता है potential होता है Q by C यानि ये Q1 by C plus is equal to Q2 by C right C1 और C2 अब यहां पर C1 और C2 तो same है तो इसका मतलब Q1 is equal to Q2 होगा right और अगर इस Q1 is equal to Q2 को मैं यहां put करूं तो मेरेको मिल रहा है Q is equal to 2Q1 यानि Q1 is equal to Q by 2 और Q2 is sorry Q by 2 Q1 is equal to Q by 2 और वही होगा Q2 तो Q2 और Q1 क्या होगा Q by 2 होगा यानि आदा आदा चार्ज होगा यानि दोनों के अंदा चार्ज क्या है हाफ है तो जो पहले एनर्जी थी अब एक के एनर्जी कितनी है एक के एनर्जी का मैं फोगा हाफ Q1 square by C right और दूसरी एनर्जी क्या होगी हाफ Q2 square by C अब देखो Q1 कितना होगा Q by 2 Q by 2 होगा यानि हाफ Q square by 4 C अब देखो यहाँ पर 1 by 4 आ रहा है 1 by 4 of E1 right और यह आ रहा है कुछ गलत कि आपनने Q square by C सही है 1 by 4 of E आ रहा है ठीक है और यह कितना आ रहा है यह भी वापस 1 by 4 of E आ रहा है यानि यह आ रहा है जो 4 है 4 Joule है उसका 4 यानि 1 Joule एक के अंदर स्टोर होगी इसके अंदर भी 1 Joule एनर्जी स्टोर होगी यानि दोनों के अंदर मिला का है total energy कितने स्टोर होगी 2 Joule